दोस्तो नमस्कार NCRT गनीत के अच्छा दस्मी में आपका स्वागत है आज हम लोग प्रस्नावाली आरदस्मालब 2 के प्रस्न संख्या 1 के चौथे भाग को सॉल्व करेंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दिजगा और चैनल पर नाए है तो चै ये कुनमितिय अनुपातों का मान रखना है और इसे सॉल्व करना है तो आए सबसे पहले जो दिया हुआ है उसे लिख लेते हैं सवाल लिख लिएं अब हमें बारी बारी से साइन 30 डिग्री टेन प्रेंटारेश डिग्री और को सेक साड़ डिग्री का मान रखना है तो लिख लेते हैं तो इसके बाद पलस काचीन हें तो पलस काचीन देंगे अ अब है 10 25 डिग्री तो देख लेते हैं तरे अर्ट mutual डी कमां कितना हैं टेन के सामने और چल्यक्री के नीचे कितना है एक है इसलिए 10 45 कितना हो जाएगा एक हो जाएगा तो इसको लिख लेंगे एक कि इसके बाद माइनस है तो माइनस देंगे इसके बाद है कोसेक दिग्री तो कोशिक शाटट दिग्री का मान है दो उता रूट अंडर तीज़ को दो बाट टा रूट अंडर ऑग त्यं जो अब यह बाटा है तो हम यहाँ पे बटा देसे और कि इसके बाद नीछे वाले आReet-team, करेंगे तो नीचे क्या है स्यकlı 30 biography तो सेक तीश दिगरी का माँन है 2 वेट मीनर 3 तु लिखेंगे दो बटा रूट अंडर 3 बोपर रूट अंडर 3 प्लस है तो प्लस देंगे है ओ हॉ इस साट डिगरी है तो कॉस साट डिगरी का माँन है एक बटा दो तो लिख लेंगे एक बटा दो एक बटा दो इसके बाद पलस है तो पलस देंगे अब है कौट 45 डिगरी तो कौट 45 डिगरी का मान कितना है एक है तो लिखेंगे एक आप क्या करना है कि अगर कोई संख्या अकेला होता है तो उसके नीचे हमें एक दे देते हैं यहां भी हमें एक दे देंगे इसके बाद क्या करना है कि उपर के संख्या काम अलग करना है नीचे के संख्या काम अलग करना है तो उपर का हम बटा का जुर भटाओ बना लेते हैं उपर हमें क्या करना है कि सबसे पहले LCM निकालना है तो LCM निकालते समय आपको ध्यान ए देना है कि अगर नीचे वाला संख्या यानि हर एक जैसा नहीं होता है तब हम इसका क्या कर देते हैं गुना कर देते हैं तो यहां दो है एक है और रूट अंडर तीन है तो दो एकम द और जब रूट तीन से गुना करेंगे तो यह आ जाएगा मेरा है कि दो रूट अंडर तीन अब हमें क्या करना है कि दो रूट अंडर तीन में दो से भाग देना है तो आए हम आपको भाग करना भी सिखाते हैं है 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 दो रूट अंडर तीन हमें भाग कितना से देना है दो से वह मीषमें दो से भाग देंगे तो दो से 3 बैसरी से दो क्या हो भाग देना है तो जब आप 2 out अंडर 3 को 1 से भाग दिजीगा तो क्या हो जाएगा दो रूट अंडर 3 ही बचेगा और बुद अंदर ती क्रमा जब आपईक से करेंगे तो यह आ जाएगा 2 ूरे टर ओनदर 3 कि इसके बाद माइनस का चिन है तो माइनस का चिन देङे 2 effort अंडर तीन में जब हम रूट अंडर तीन से भाग देंगे तो देखे क्या होता है गुना हो जाएगा तो इसको हम लीख लेते हैं दो रूट अंडर तीन अब दो रूट अंडर तीन में जब हम रूट अंडर तीन से भाग देंगे तो क्या होगा रूट अंडर तीन से रूट अंडर तीन कट जाएगा क्या बचेगा दो और जब दो का गुना जब दो से होग गे तो यह आ जायगा। रूटेवन दर्तीन प्लस कचीन है तो इसके बाद उसके भांथ इसके बाद दो Mercedes में जब हमे के सभागोगे गये तो कि आजóm अब भाग दिए थे दो रूत Android इस उसके आहीथा और हम एक से गुना करेंगे तो यह आ जाएगा मेरा दो रूट अंडर तीन अब क्या करना है कि दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन जब दोनों को जब जोडते हैं तो क्या होता है दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन क्या हो जाएगा तीन रूट अंडर तीन इसके बाद माइनस चार है तो लिखेंगे माइनस चार और बटा में कितना है दो रूट अंडर तीन यह बटा है तो यह बटा देंगे यहाँ इसके बाद में दो रूट अंडर तीन और एक रूट अंडर तीन क्या हो जाएगा दो और एक तीन रूट अंडर तीन और ए हो जाएगा प्लस का चार बटा दो रूट अंडर तीन अब इसके बाद क्या करना है कि इस संख्या को जियोंकतियों लिखना है तो तीन रूट अंडर तीन माइनस चार बटा है दो रूट अंडर तीन अब क्या करना है गुना का चिन देना है नीचे वाले संख्या को उपर ले जाना है और उपर वाले संख्या को नीचे ले आना है तो क्या हो जाएगा 2 root under 3 उपर चला जाएगा और 3 root 3 plus 4 नीचे आजाएगा तीन रूट अंडर तीन प्लस चार अब हमें करना है हरों का परिमेई करन तो लिख लेते हैं सबसे पहले हर का परिमेई करन करने पर तो आपको पता है न कि हर का परिमेई करन कैसे करते हैं नीचे वाले संख्या से अंस और हर दोनों में गुणा कर देते हैं सिर्फ इसका चेंज कर देते हैं जैसे पलस है तो माइनस वालों से गुणा करेंगे माइनस रहेगा तो पलस वाले से गुणा करेंगे तो लिखेंगे तीन रूट अंडर तीन माइनस का चार और क्या है तीन रूट अंडर तीन प्लस का चार इसमें हमें गुना कर देना है इस संख्या से गुना करना है लेकिन इसका चीन चेंज कर देना है तो क्या हो जाएगा तीन रूट अंडर तीन प्लस का चार है तो क्या हो जाएगा माइन अब इसका इसका गुना करना है और इसका इसका गुना करना है आए हम आपको गुना करके दिखलाते हैं क्या है तीन रूट अंडर तीन माइनस चार और ए है आपका तीन रूट अंडर तीन माइनस चार इसका गुना करना है तो क्या हो जाएगा रूट के बाहर का गुना रू रूट अंडर 3 का जब हम गुना करते हैं तो यह आता है रूट अंडर 9 और जब रूट अंडर 9 को जब हम बाहर करते हैं तो कितना आता है तीन इसके बाद देखें क्या करना है प्लस है और भी प्लस में है तो प्लस माइनस क्या हो जागा माइनस रूट के बाहर वाले संख्य त्वाघ्रचा नहा कोन हो जाएगा हिस से तो क्या हो रगा चार्टिया बारा खी रूट तीन रहेगा ऐसे ही इसके बाद में प्लस माइनस माइनस घर ती या का बार रूट ंच विरिव देंगे माइस माईनस कि आहिगा प्लस और चार्टम के तो यह आपका हो जागा नौतिया 27 बारा बारा 24 रूट अंडर 3 और प्लस 16 अब इसको इसको क्या करना है जोड़ लेना है तो साथ और छोह तेरह के तीन हासिल एक दो तीन और एक चार 43 हो जाएगा माइनस 24 रूट अंडर तीन तो फाइनल जो मेरा आ गया उपर का काम करके वह आ गया 43 माइनस 24 रूट अंडर 3 तो इसको लिख लेंगे तो जो किटालिस माइनस 24 रूट अंडर तीन बटा अब नीचे वाले या काम करते हैं तो नीचे क्या है तीन रूट अंडर तीन प्लस चार यह हैं तीन रूट अंडर और रूट अंडर तीन का क्या होगा प्लास हो जर आहाइगा चारतिया बार रूट अंडर तीन प्लस माइनस चारत याही । रूट अंडर 3 और माइनस प्लस माइनस चार्चों के 16 तो नुटिया क्या हो जाएगा 27 और पलस 12 रूट 3 से माइनस बार रूट 3 क्या होगा कैंसील हो जाएगा और यह आगया माइनस का 16 तो जब इसको हम घटा देंगे तब साथ में से छे जाएगा तो कितना बचार एक और दो में से एक मैनेस हो जाएगा तो क्या बचेगा एक यानि नीचे आ गया 11 तो 11 हो गया यही मेरा फाइनल एंसर हो जाएगा दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आप कोई वीडियो समझ में आ गया होगा अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अगर आप कोई वीडियो समझ में आ गया है तो दोस्तों में सेयर कर दिजे फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद